हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज ये जल्दी एक बार कमेंट सेक्शन में देख लेंगे आपके पास कौन-कौन स्टूडेंट आज आपके प्रेजेंट है क्लास के अंदर, और क्वेश्चन हम करेंगे आज आपके पास ये क्वेश्चन जो आपके पास हंड्रेड रहेंगे, हंड्रेड क्वेश्चन देख लेंगे। इसमें आपके पास इंग्लिश आज इंक्लूड नहीं है, हालांकि पिछले सेशन में हमने इंग्लिश लिया था, अगले सेशन में इंग्लिश लेंगे। अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि इंग्लिश के साथ भी आपको चाहिए नोट जो आपके पास मॉक टेस्ट है, तो निस्संदेह आपको प्रोवाइड किया जाएगा। पहले प्रश्न देख लेते हैं, समय आपका बिल्कुल व्यर्थ नहीं करेंगे क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है, पहले आपके पास ज़्यादा क्वेश्चन है तो समय आपका ज़्यादा लगने वाला है। इससे पहले के संडे सेशन नहीं देखें तो जाकर आप देख लेना, पुरानी वीडियोस आपको मिल जाएगी। चलिए पहला प्रश्न देखेंगे। In which field did Vygotsky work? Vygotsky ने किस क्षेत्र में कार्य किया है? आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं सोशल डेवलपमेंट, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, हालांकि यहाँ पे स्पेलिंग्स मिस्टेक आपके देखने को मिल रही है, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं। कॉग्निटिव डेवलपमेंट आपके पास है, मेंटल डेवलपमेंट आपके पास है, नन ऑफ the above. तो बता दीजिए social development, cognitive development, mental development, none of the above. तो वाइगोत्स्की ने किस एक क्षेत्र में आपके कार्य किया था? तो सभी को पता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट में आपके पास किया था, तो ये आपको पता होना चाहिए। ऑप्शन जो आपके पास यहाँ पे बी दिया गया था ये बिल्कुल आपके ठीक है, हालांकि इसमें स्पेलिंग मिस्टेक आपके पास है, लेकिन कोई बात नहीं, स्पेलिंग से आपने कोई ले लेना, आपके पास कॉग्निटिव स्पेलिंग है वो आपके पास देखने को मिलेगी, ठीक है। तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट से रिलेटेड आपके पास वाइगोत्स्की थे, इसका आपने क्या याद रखना, जो वाइगोत्स्की थे आपके पास कॉग्निटिव पे इन्होंने काम किया है, तो यहाँ पे कॉग्निटिव से रिलेटेड इसलिए आपके पास है क्योंकि कुछ को लगेगा कि आपके पास ये सोशल कल्चर से है, तो डेफिनेटली आप क्या आ सकते हैं यहाँ पे कॉग्निटिव डेवलपमेंट के इन्होंने तीन कारण आपके बताए थे, जो कि पहला कारण क्या था, फर्स्ट की अगर मैं बात करूँ तो पहला आपके पास देखने को मिलता है यहाँ पे कल्चर, ठीक है, क्लासेस के अंदर हमने डिस्कस किया है जो आपके पास क्लासेस वाले स्टूडेंट है। सेकंड की अगर मैं बात करूं तो सेकंड आपके पास जो देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है यहाँ पे सोसाइटी। सेकंड की अगर आप बात करें सोसाइटी के बाद तो यहाँ पे जो थर्ड देखने को मिलेगा, थर्ड कौन सा देखने को मिलता है, तो थर्ड आपके जो देखने को मिलता है वो है आपके पास लैंग्वेज। तो तीन क्षेत्र पे आपके पास काम किया है, ठीक है। और वाइगोत्स्की का क्या मानना था, वाइगोत्स्की का मानना था कि जो आपके पास कॉग्निटिव डेवलपमेंट जो होगी वो इन तीन एस्पेक्ट्स पे आधार पे देखने को मिलेगी। तो ऑप्शन जो यहाँ पे बी था बिल्कुल ठीक था। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके पास है, who propounded the sampling theory, प्रतिदर्शन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? प्रतिदर्शन सिद्धांत, सैंपलिंग थ्योरी की बात की जा रही है, तो सैंपलिंग थ्योरी इनमें से किसने दी? ऑप्शन आपके पास है फ्रॉबेल, थॉर्नडाइक, थॉम्सन और आपके पास यहाँ पे पेवलो। बात की जाए यहाँ पे तो राइट आपके पास क्या होगा, ऑप्शन जो आपके पास दिए गए निस्संदेह आपने यहाँ पे कर दिया होगा अपना, जो आप आंसर आप अपने हिसाब से सोच रहे हो, जो भी आप थॉम्सन सोच रहे हैं बिल्कुल आपके पास थॉम्सन यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न थोड़ा सा फास्ट हम चलेंगे, तो कोशिश करिए कि आप साथ साथ कंट्रीब्यूशन आपका जो रहेगा वो आपके कमेंट सेक्शन में देखने को मिलेगा।
Who gave the theory, बता दीजिए, who gave the principle of the operant conditioning theory. तो ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी किसने दी है? बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है और बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, जो कि स्टूडेंट आपके पास क्लासेस वाले हैं तो उनका तो गलत हो ही नहीं सकता। ऑपरेंट कंडीशनिंग जिसको हिंदी में क्या कहा जाता है, हिंदी में कहा जाता है इसको सक्रिय अनुबंधन का सिद्धांत, यानी कि प्रक्रिया सूद का सिद्धांत इसको कहा जाता है। तो किसके द्वारा दिया गया था? एस आर पर बेस है, एस आर पर बेस नहीं है, माफ कीजिएगा, किस पर बेस है? आर एस पर बेस है, ठीक है, आर एस पर बेस से पहले रिस्पॉन्डेड रहना पड़ेगा, फिर रिजल्ट की आप कामना कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है किसके द्वारा दिया गया था ऑपरेंट कंडीशनिंग को, तो ऑपरेंट कंडीशनिंग जो आपके देखने को मिलती है, ऑपरेंट कंडीशनिंग आपके पास यहाँ पे देखने को मिलती है बी एफ स्किनर की। ऑप्शन यहाँ पे जो बी था बिल्कुल यहाँ पे निस्संदेह आपकी सही हो जाना था। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलेंगे। अगला प्रश्न आपके पास जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है क्या है आपके पास, who first propose the experimental method, प्रयोगात्मक विधि को सर्वप्रथम प्रस्तावित किया, तो किसके द्वारा किया गया था? William Wundt, William James, J B Watson, none of the above. Option आपके पास दिया गया। प्रयोगात्मक विधि आपके पास एक्सपेरिमेंटल मेथड की बात की गई है, प्रयोगात्मक सर्वप्रथम प्रस्तावित किसके द्वारा किया गया था, तो यहाँ पे ऑप्शन जो आपके पास फर्स्ट दिया है विलियम वुंट, ये आपके पास यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, तो आपके ऑप्शन जिसने भी फर्स्ट किया है बिल्कुल आपके पास ठीक है। बताइएगा यहाँ पे हंड्रेड में से कितना आपका कमेंट में स्कोर रहा। लास्ट में जब आपके पास लाइव सेशन खत्म हो जाएगा उसके बाद आपने यहाँ पे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपके पास है, who said infancy is the ideal time to learn. तो आइडियल पीरियड इसमें से किसने इसको कहा? शैशवावस्था को सीखने का जो आदर्श काल है वो इनमें से किसने कहा? क्या पियाजे ने कहा है, फ्रॉबेल ने कहा है, वैलेंटाइन ने कहा है या फिर कोहलर ने कहा है? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर मैं बात करूं और निस्संदेह सभी को पता है, तो आपके पास शैशवावस्था को सीखने का जो आदर्श काल आपके कहा था किसने कहा था? वैलेंटाइन द्वारा आपके कहा गया था। ऑप्शन आपके पास यहाँ पे फोर सही हो जाना था। ठीक है, वैलेंटाइन ने कहा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके पास नेक्स्ट रहेगा six, who gave the theory, बता देना। इनसाइट थ्योरी आपके पास किसके द्वारा दी गई है? इनसाइट थ्योरी जो आपकी दी गई थी इसमें से आपके पास कौन से, क्या आपके पास स्पीयरमैन रहेंगे या फिर आपके पास यहाँ पे बी एफ स्किनर है, पेवरो है या फिर कोहलर है। इनसाइट थ्योरी जाहिर सी बात है अंतर्दृष्टि का जो सिद्धांत है इनमें से किसने दिया था? तो अंतर्दृष्टि का सिद्धांत आपके पास कोहलर द्वारा दिया गया था। ऑप्शन यहाँ पे जो डी था ये बिल्कुल आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना था। अगला प्रश्न आपके पास, a five year old child mental age is four then his I Q will be. एक पांच वर्षीय बालक है, उसकी मानसिक आयु चार वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? क्वेश्चन नंबर सेवन है। अब ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं, वन ट्वेंटी आपके पास है, वो हंड्रेड है आपके पास, एटी है और नाइन्टी है। अब पाँच साल का बच्चा है, उसकी मानसिक आयु आपके पास चार वर्ष है, तो यानी कि आपके पास इसमें जो फॉर्मूला लगेगा M A upon C A multiply by आपने हंड्रेड कर देना। मेंटल एज कितनी है? तो मेंटल एज आपके पास फाइव ईयर है, ठीक है। अब क्रॉनिकल एज कितनी है, तो आपके पास, अच्छा मेंटल एज आपके पास 4 ईयर है, क्रॉनिकल एज आपके पास यहाँ पे 5 ईयर है। अब देखना है यहाँ पे, अब 5 ईयर ओल्ड यानी कि आपके पास क्या हुआ, 5 ईयर ओल्ड चाइल्ड है जिसकी जो है आपके पास मानसिक आयु कितनी है, 4 है, तो 4 अपॉन 5 मल्टीप्लाई 100 कर दिया, आ गया 20। अब 20 को आप 4 से अगर मल्टीप्लाई करें कितना आएगा, 80। तो ऑप्शन में देख लीजिए यहाँ पे 80 आपके पास कहाँ है, किस ऑप्शन में आपके पास 80 देखने को मिलता है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी। तो इसका राइट क्या हो जाना था, ऑप्शन सी 80 आपके पास उसका आईक्यू यहाँ पे देखने को मिलेगा, उसकी बुद्धि लब्धि क्या है उसके आपके पास कितना रहेगा, 80 आपका रहेगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध अध्यापन और अधिगम से है। यह कथन किसका है? Educational psychology is the branch of psychology which is concern with teaching and learning. बताना है आपने, education psychology is the branch of the psychology which is concern with teaching and learning. शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध अध्यापन और अधिगम से है। ऑप्शन आपके पास है Stanley Hall, William James Skinner. Direct statement है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपके पास पूछे जाते हैं। तो ऑप्शन अगर आप यहाँ पे देखिए स्किनर, ठीक है, स्किनर की आपके पास ये स्टेटमेंट देखने को मिलेगी। स्किनर की आपके पास जो एक थ्योरी भी है, कौन सी थ्योरी है जरा कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, कौन सी थ्योरी आपकी स्किनर की है। अभी हमने बात की है स्किनर की थ्योरी की। मनोविज्ञान को जो आत्मा का विज्ञान किसने कहा है, ऑप्शन आपके पास है, किसने कहा है मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने माना है, तो ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, ऑप्शन ए बी सी और डी। ठीक है, बता दीजिए मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान किसने कहा है? डिस्कार्ट एंड लॉक ने, Aristotle and Plato, William James and William Wundt, M C Dougal and Watson. तो यहाँ पे जो आपके पास राइट हो जाएगा एरिस्टोटल एंड प्लेटो जो है मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान मानते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे जो बी था बिल्कुल, एक दो क्वेश्चन ऐसे बन सकते हैं, ये तभी आपके डाले गए हैं ताकि क्यूरियोसिटी आपकी बनी रहे और आप ये समझिए कि आपके पास डायरेक्ट क्वेश्चन आने की संभावना है आपके पास लगभग 80% रहती है। 20% क्वेश्चन तो आपके पास ऐसे आ जाते हैं कि आपको नहीं पता होता, पहले आपने देखे भी नहीं होते। Who is the father of behaviourism, व्यवहारवाद के जनक, बहुत बार repeated question. Father of behaviourism, व्यवहारवाद के जनक, इनमें से कौन आपके पास है? ऑप्शन आपके पास दिए गए विलियम जेम्स है, वुंट है, वॉटसन है, लॉक है। कौन है आपके पास? पहली क्लास के अंदर जब मैं आपके पास क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी करवाता हूं तो हमेशा आपको बताता हूं क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी के अंदर जो है एक मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर का जो कॉन्सेप्ट है वो देखने को मिलता है। व्यवहार के अध्ययन से संबंधित कौन-कौन से आपके पास थ्योरिस्ट थे, कौन-कौन से साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने ये थ्योरी आपके दी है। तो यहाँ पे जो फादर ऑफ बिहेवियरिज्म है वो बहुत आपके पास लोगों ने बिहेवियरिज्म के बारे में बात की है, लेकिन फादर ऑफ बिहेवियरिज्म एक कहलाते हैं जो कि आपके पास कौन है, जे बी वॉटसन। ऑप्शन जो सी था ये बिल्कुल ठीक था, इन्होंने अपने जो है बच्चों पर एक्सपेरिमेंट किए थे। बी एफ स्किनर प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे, तो कहाँ के आपके पास थे? बी एफ स्किनर प्रसिद्ध वैज्ञानिक आपके रहे, कहाँ के रहे? ऑप्शन आए ब्रिटेन, इंग्लैंड, अमेरिका और रूस। अधिकतर जो आपके पास वैज्ञानिक रहे, जो साइकोलॉजिस्ट आपके देखने को मिले, एजुकेशन साइकोलॉजिस्ट स्पेशली, वो आपके अमेरिका के रहे। तो ऑप्शन यहाँ पे जो आपके पास सी था राइट हो जाना था। आगे चलेंगे, अगला प्रश्न है the law of learning is given by. The law of learning is given by, तो आपके पास किसके द्वारा दिया गया था? लर्निंग सीखने के जो नियम है किसके द्वारा ये बताए गए थे? लर्निंग के लॉज है किसके द्वारा आपके बताए गए थे? Question number twelve, option Thorndike, Pavlov, Skinner और नन ऑफ this. यहाँ पे सीखने के जो नियम है, सीखने के नियम आपके पास दो नियमों की बात की गई थी, प्राथमिक नियम, द्वितीय नियम, जिसको आपने सुना होगा प्राइमरी लॉज, सेकेंडरी लॉज। ये किसने दिए थे प्राइमरी लॉज, सेकेंडरी लॉज? यहाँ पे अगर ये भी पूछ लिया जाए कि प्राइमरी लॉज कितने हैं, तो प्राइमरी लॉज टोटल आपके पास जो देखने को मिलेंगे थ्री देखने को मिलते हैं। सेकेंडरी लॉज आपके पास कितने थे, तो सेकेंडरी लॉज एट थे। और दिए किसने थे आपके पास? ये तीन लोग कौन कौन से थे प्राइमरी, एट कौन कौन से थे, और दिए किसने थे? थॉर्नडाइक ने दिए थे। तो थॉर्नडाइक का जो एक नियम था, जो आपके पास प्रभाव का नियम है, लॉ ऑफ इफेक्ट है जो आपके पास, इसी पर तो काम आपके करते हैं B F Skinner. B F Skinner ने जो अपनी थ्योरी दी है ऑपरेंट कंडीशनिंग, वो इसी जो है लॉ ऑफ इफेक्ट पे आपके दिए, प्रभाव के नियम पे दिए हैं कि आपके पास प्रभाव जो पड़ेगा किसी चीज़ का वो पॉजिटिव पड़ेगा या नेगेटिव पड़ेगा, इस पर ही तो पूरी बात की गई थी। आगे चलेंगे, who gave the theory of multiple intelligence? Multiple intelligence theory आपके किसके द्वारा दी गई है? बहुबुद्धि सिद्धांत, Spearman, Stern and Johnson, Howard Gardner, Alfred जो आपके पास बीन, ये आपके पास अल्फ्रेड बीन क्या आपके पास हो गया ऑप्शन, कोई बात नहीं, इसको अल्फ्रेड नोबल मानकर चलिए, ठीक है। किसने दी आपके पास who gave the theory of multiple intelligence? तो मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी आपके पास किसके द्वारा दी गई थी? हॉवर्ड गार्डनर द्वारा दी गई थी। ऑप्शन जो यहाँ पे सी दिया था निस्संदेह ये आपके यहाँ पे राइट हो जाना था। ठीक हो गया, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Who is the father of the project method in teaching? तो प्रोजेक्ट मेथड जो आपके पास टीचिंग में यूज़ किया जाता है, इसके फादर आपके कौन है? किलपैट्रिक है, मैस्लो है, विलियम वुंट है, बोरिंग है। कौन है आपके पास है? ऑप्शन आपके पास स्क्रीन पे दिए हैं। Who is the father of the project method in teaching? तो प्रोजेक्ट मेथड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो फादर आपके हैं तो किलपैट्रिक है। ऑप्शन अगर आपने ए लगाया था निस्संदेह हंड्रेड परसेंट आपका सही है। ठीक है, तो यहाँ पे अपने मार्क्स आप लास्ट में जरूर शेयर करना। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आपके पास है where was the first experimental psychology laboratory. ये आपके पास फर्स्ट जो एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी लेबोरेटरी है वो आपके पास कहाँ पे ओपन हुई थी? लिपजिंग में, अमेरिका में, इंग्लैंड में, नन ऑफ the above.
जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके तो आपके पास साइकोलॉजी का एक क्वेश्चन भी गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। बाकी जो न्यू स्टूडेंट है, पहली बार विजिट हुए हैं या अभी नया नया ज्वाइन किया है तो पहली बार आपके इस क्लास के अंदर एंटर है तो फिर हो सकता है आपके गलत हो, लेकिन अगर आप रिपीटेड क्वेश्चन देखिए तो बार बार ये क्वेश्चन पहले एग्जाम में पूछेंगे। और यहाँ पे आपके पास इतनी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। एक और बात है, अगर आप में से स्टूडेंट चाहेंगे तो आपको मैं लास्ट वीक में जो है फोर क्लासेस आपकी मैं दे सकता हूँ यूट्यूब पर, बिल्कुल फ्री में आपके पास लाइव सेशन आपको मैं प्रोवाइड करवा सकता हूँ। उसके लिए एक मेरी कंडीशन है, अगर जो है आपके एग्ज़ाम से पहले, जो कि आपके पास एग्ज़ाम होने वाला है अभी, इस एग्ज़ाम से पहले यहाँ पे 40 के सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो फोर क्लासेस में बैक टू बैक आपकी डेली हर सब्जेक्ट की, जैसे कि एक दिन पॉलिटी हो गया, एक दिन जियोग्राफी हो गया, एक दिन आपके पास हिस्ट्री हो गया, एक दिन साइकोलॉजी हो गया, ये चार क्लासेस जो है एक से दो घंटे की आपको मैं डेली प्रोवाइड करवाऊंगा कंप्लीट रिवीजन के साथ यूट्यूब पे। बाकी क्लासेस वाले स्टूडेंट का तो ऑलरेडी हो गया है, अब आपका दायित्व रहेगा कि यहाँ पे फोर्टी के जो सब्सक्राइबर है वो पूरे आप करवा दीजिए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि कैसे पूरे करेंगे, या तो फैमिली के फ़ोन से सब्सक्राइब कर दीजिए या आपके जो फ्रेंड्स है जो तैयारी कर रहे हैं स्पेशली टीचिंग एग्ज़ाम की, उनको रिकमेंड कर दीजिए चैनल। फिर अगर यहाँ पे फोर्टी हो जाते हैं तो मैं आपको चार क्लासेस जो है बिल्कुल निस्संदेह, और उसमें ओपन डाउट क्वेश्चन आपके रखेंगे, ओपन एंडेड आपके पास सेशन रहेगा पूरा का पूरा, ठीक है। देखेंगे अगर आपका ऐसा होता है तो चार क्लासेस जैसा मैं प्रॉमिस आपको किया है आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो क्या यहाँ पे होगा आपके पास फिफ्टीन का लिपचिंग, ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विलियम वुंट किस प्रकार के मनोवैज्ञानिक के जनक माने जाते हैं? विलियम वुंट किस प्रकार के मनोविज्ञान के जनक माने जाते हैं? ऑप्शन आपके पास है विकासात्मक, प्रयोगात्मक, तुलनात्मक और उपरोक्त में से कोई नहीं। विलियम वुंट की जब भी बात की जाएगी तो ये एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी, तो एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी कहाँ पे आएगा? प्रयोगात्मक मनोविज्ञान में। ऑप्शन जो बी था ये यहाँ पे राइट है। नेक्स्ट चलते हैं question number seventeen, operant conditioning theory learning की जो है कौन से लॉ पर आधारित है? तो ये तो आपको मैंने बता ही दिया अभी इस बातों बातों में। तो क्या हमने बात की ऑपरेंट कंडीशनिंग कौन किसने दी थी? बी एफ स्किनर द्वारा दी गई थी। तो लॉ ऑफ इफेक्ट जो है इस पर आधारित थी। तो लॉ ऑफ इफेक्ट की अगर मैं बात करूँ तो ऑप्शन बी सेवेंटी के अंदर आपके पास ये देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे थॉर्नडाइक का ये लॉ है, इस पर पूरी आपके आधारित रही है। नेक्स्ट है गेस्टाल्ट मनोविज्ञान के सबसे महत्वपूर्ण सदस्य, most prominent member of the Gestalt psychology. Gestalt psychologist आपके पास वर्दिमर, कोहलर, कोफा तीनों आपके रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 18 का अगर आप देखिए तो ऑप्शन जो डी है उपरोक्त सभी, ये बिल्कुल आपके पास ठीक होगा। इनसाइट थ्योरी से संबंधित है आपके पास सारे के सारे। According to Thorndike how many primary laws are present in the learning process. Thorndike के जो है प्राइमरी लॉज के अंदर कितने प्रेजेंट है लर्निंग प्रोसेस, ये आपसे पूछा गया है, जो कि मैंने आपको बातों बातों में वैसे भी बता दिया कि तीन तरह के प्राइमरी लॉज है और एट टाइप के आपके पास सेकेंडरी है। तो यहाँ पे थ्री देखिए कहाँ पे है, ऑप्शन आपके पास जो सी दिया था, ठीक है, थर्ड ये आपके पास यहाँ पे राइट हो जाना है। नेक्स्ट पे आ जाइए, When was the Bloom taxonomy revise. Bloom taxonomy revise आपके कब हुए? तो ब्लूम टेक्सोनॉमी कॉग्निटिव डोमेन, तीन तरह के डोमेन से, कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर, तीन डोमेन्स में से आपके पास कॉग्निटिव डोमेन्स की बात की जाती है। बेंजामिन ब्लूम ने इसको जो है प्रेजेंट करने के लिए ब्लूम टेक्सोनॉमी लेकर आए। तो ब्लूम टेक्सोनॉमी आपके पास आई, रिवाइज वाली कब आई ये प्रश्न यहाँ पे पूछा गया है। हालांकि 1956 में ब्लूम टेक्सोनॉमी देखने को मिलती है, लेकिन ये रिवाइज आपके कब हुई थी, ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं। ऑप्शन फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ क्या होगा। अगर आप कोई और ऑप्शन देना चाहते हैं अदर, तो आप यहाँ पे ऑप्शन अदर भी दे सकते हैं, इसका ऑप्शन आपके पास यहाँ पे मेंशन किया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की हम बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर मैं बात करूँ तो ऑप्शन अगर आप यहाँ पे सी देखिए, जो कि टू थाउजेंड वन में आपकी ये रिवाइज हुई थी, ठीक है, ऑप्शन सी आपके पास राइट हो जाएगा। आगे चलेंगे question number twenty one, bell plus food is the part of dog learning in classical conditioning theory. कहाँ पे? जनरलाइजेशन में, एक्विजिशन में, डिस्क्रिमिनेशन में, एक्सटेंशन में। तो जब भी हम प्रोसेस ऑफ लर्निंग देखते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग के, तो उसमें आपके पास देखने को मिलता है bell plus food is a part of dog learning in classical theory. कहाँ पे? क्या जनरलाइजेशन में, या एक्विजिशन में, डिस्क्रिमिनेशन में, या एक्सटेंशन में? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का अगर आप ध्यान से देखें तो ऑप्शन जो फर्स्ट है, एक्वायर ही ये करवाया गया कि बेल के बाद आपके खाना आएगा, तो यहाँ पे आपके पास क्या हुआ, एक्विजिशन, ऑप्शन आपके पास जो बी दिया है ये आपके पास सही है। और प्रोसेस ऑफ लर्निंग के अंदर फर्स्ट पॉइंट आपके पास एक्विजिशन ही आता है, सिखाया ही ये गया कि बेल के बाद आपके खाना दिया जाएगा, ये लर्निंग उसको करवाई गई थी, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे सेकंड राइट हो जाएगा। आगे चलेंगे question number twenty two, gesture use comes under which learning domains. तो जेस्चर जो है कहाँ पर आपके पास किस लर्निंग डोमेन्स के अंदर आपके पास आते हैं, जेस्चर की बात की जा रही है, ध्यान से सुनना। आपके पास affective learning, psychomotor, cognitive, none of this. Question number twenty two में ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। तो यहाँ पे जेस्चर की अगर मैं बात करूँ तो किससे संबंधित है, स्किल प्रेजेंट कर रहा है। तो gesture use come under which learning domain, तो साइकोमोटर डोमेन है। यहाँ पे मांसपेशियों का यूज आपके होता है, तो साइकोमोटर डोमेन्स के अंदर आपके पास स्किल्स आपकी जितनी भी है, जो कुछ आप कर रहे हो, कुछ भी चीज़ कर रहे हो, चाहे जेस्चर ही कर रहे हो, स्किल्स आपके पास हैं, वो डिपेंड करेगा किसी एक आपके पास पार्ट पे कंट्रोल कितना है आपकी बॉडी का, साइकोमोटर के अंदर आपके पास आता है। Option B.
ठीक है, क्वेश्चन आते हैं आपको, बस थोड़ा सा कंफ्यूज आप हो जाते हो, थोड़ा सा ध्यान से आप देखिए। Education psychology is a science of education, शैक्षिक मनोविज्ञान को शिक्षा के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया, किसने किया? पील ने किया, Skinner, Crow and Crow and J B Watson. तो education psychology is a science of education किसने कहा है? स्टेटमेंट आपके पास डायरेक्ट है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे किसकी स्टेटमेंट है? ऑप्शन अगर आप फर्स्ट देखें पील राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, बालक अपने चारों ओर जिन वस्तुओं और परिस्थितियों को देखकर चिंतन करता है वह क्या होता है? अब कोई बच्चा जो है, ये पेडागोजी से क्वेश्चन है, पेडागोजी के बन जाते हैं। बच्चा अपने चारों ओर जिन वस्तुओं और परिस्थितियों को देखकर चिंतन करता है वो आपके पास क्या होता है? तार्किक चिंतन होता है, प्रत्यक्षात्मक, कल्पनात्मक या उपरोक्त सभी। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे अपने चारों ओर बच्चा देख रहा है, ट्वेंटी फोर की अगर बात करें तो यहाँ पे बच्चे के अंदर जो देखने को मिलता है किस तरह का चिंतन यहाँ पे देखने को मिलेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में, ये प्रत्यक्षात्मक, ठीक है, प्रत्यक्षात्मक चिंतन यहाँ पे देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या हुआ कि प्रत्यक्ष तौर पे पर, परसेप्शन जो है आपके पास है, ये इस तरह की थिंकिंग जो आसपास देख रहा है, रियलिटी आपके पास है, उस रियलिटी को आधार बनाकर उसको तार्किक तौर पे वो सोच रहा है। तो यहाँ पे चिंतन जो होगा वो किस तरह का होगा? प्रत्यक्षात्मक चिंतन होगा। हालांकि तार्किक आधार कैसे बनेगा कि ये चीज़ कैसे हो रही, क्या हो रही, लेकिन यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? तो राइट यहाँ पे होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का बी, प्रत्यक्षात्मक चिंतन। प्रत्यक्ष तौर पे चीज़ों को देख रहा है, उसके अकॉर्डिंग उसका चिंतन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, व्यक्तिगत विभिन्नता का मुख्य कारण या प्रमुख कारण आयु, वंशानुक्रम, वातावरण कौन सा होगा? क्योंकि ये क्वेश्चन आपके पास इंडिविजुअल डिफरेंसेस से बन जाता है तो ये भी इंपॉर्टेंट है। व्यक्तिगत विभिन्नता का मुख्य कारण क्या है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की अगर मैं बात करूं तो ये सभी आपके रहते हैं, एज भी रहती है, हेरिडिटी भी रहती है, इन्वायरमेंट भी रहता है। तो ऑप्शन जो है डी आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। लर्निंग बाय इनसाइट, अंतर्दृष्टि द्वारा जो सीखना किसके अंतर्गत आपके पास ऐसा माना जाता है कि जो लर्निंग होगी वो इनसाइट होगी, ये किसने कहा था? क्या गेस्टाल्टवादियों ने कहा था, वाइगोत्स्की ने कहा था, या फिर आपके पास व्यवहारवादियों ने कहा था, या जीन पियाजे कहते थे? कौन ऐसा मानता है कि लर्निंग जो होगी वो इनसाइड होगी, अंतर्दृष्टि पर आधारित होगी? व्यक्ति को खुला छोड़ देना चाहिए, उसके मस्तिष्क को उसका प्रयोग करने देना चाहिए, एक्सपेरिमेंट उसको खुद से करने देने चाहिए, प्रयोग उसको स्वयं से करने चाहिए। तो यहाँ पर लर्निंग बाय इनसाइट जो है ये कहते हैं आपके पास गेस्टाल्टवादी। और गेस्टाल्टवादी में कौन कौन थे? वर्दिमर, कोहलर, कोफा, तीन व्यक्ति थे गेस्टाल्टवादी। इनसाइट थ्योरी इन्हीं के द्वारा तो दिए गए। ये किस विचारधारा से थे? गेस्टाल्टवादी थे, ठीक है। बाकी कौन से थे? बाकी व्यवहारवादी कुछ देखने को मिलते हैं, कुछ आपके पास और भी देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल तो आपके पास यही ऑप्शन है।
आगे चलेंगे आपके पास क्वेश्चन नंबर 27, साइकिल चलाने वाला स्कूटर चलाना सीख लेता है, यह क्या है? क्वेश्चन नंबर 27 किस थ्योरी से पूछा गया है? तो थॉर्नडाइक की आपके पास जो थ्योरी है, थॉर्नडाइक की जो थ्योरी है, थॉर्नडाइक की थ्योरी में आपने देखा होगा ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग एक पॉइंट आता है, तो उसमें तीन तरह के ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग की, या तो पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग होगी, या नेगेटिव होगी, या फिर जीरो ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग होगी। ये डिपेंड करेगा कि यहाँ पे आपके पास जो लर्निंग है वो किस तरह से, अगर पहले कोई चीज़ सीखी हुई दूसरी चीज़ को सीखने में मदद कर रही है तो उसको कहा जाएगा पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। अगर ऑप्शन में देखिए पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग किसके अंदर देखने को मिलता है, तो क्वेश्चन नंबर आपके पास 27 में जो धनात्मक स्थानांतरण है इसी को कहा जाता है पॉजिटिव ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग। तो यहाँ पे अगर पहले कोई चीज़ दूसरी चीज़ को सीखने में मदद करती है, अब साइकिल चलाने वाला स्कूटर सीख लेता है, क्या रीज़न है? बैलेंस बनाना उसे ऑलरेडी आता है। टू व्हीलर आपके पास अगर किसी को एक कोई चीज़ आती है तो दूसरी चीज़ें वो सीख सकता है। जैसे साइकिल चलाने वाला आपके पास स्कूटर सीख सकता है, बाइक सीख सकता है, आपके पास स्कूटी सीख सकता है, ठीक है। तो टू व्हीलर में जितने भी आपके पास हैं वो आपके पास सेम ही रहेगा दोनों का, तीनों का, मतलब हर किसी का टू व्हीलर सेम आपके रहते हैं, बैलेंस सभी में बनाना होता है। क्वेश्चन नंबर 28, थॉर्नडाइक के अधिगम नियम में जो है सर्वाधिक प्रधानता किसको है? थॉर्नडाइक का जो नियम आपके पास है, अधिगम का जो नियम है, थॉर्नडाइक का अधिगम का कौन सा नियम है? ट्रायल एंड एरर का नियम आपके पास, ट्रायल एंड एरर थ्योरी इसके द्वारा दी गई थी। अब इसने जो लर्निंग के लॉ दिए, जो नियम दिए, उसमें प्राइमरी लॉज और सेकेंडरी लॉज, दो हमने पहले ही बात कर ली। अब इसमें पूछा क्या गया है कि यहाँ पे प्राइमरी लॉज के अंदर क्वेश्चन नंबर 28 की हम बात कर रहे हैं, प्राइमरी लॉज के अंदर जो है तीन लॉ थे। इन तीन लॉज में अंदर कौन कौन से? लॉ ऑफ रेडीनेस है, लॉ ऑफ इफेक्ट है, लॉ ऑफ प्रैक्टिस है। इन तीनों में जो है सर्वाधिक प्रधानता जो है थॉर्नडाइक किसको देता है? ये देता है आपके पास जो प्रैक्टिस है, लॉ ऑफ प्रैक्टिस है, अभ्यास का जो नियम है, इसको सर्वाधिक तौर पे प्रधानता देता है। जिसका आपको सर्व जो है जीता जागता एग्जाम्पल आपने क्या देखा, ट्रायल एंड एरर जो थ्योरी है उसके अंदर जो है बार बार जो प्रयास करने का सिद्धांत है, ये बार बार जो अभ्यास किया जा रहा है केट के द्वारा, उसको दोबारा उसी केज में डाल दिया, वापस वो बाहर आ जाती हैं। तो यहाँ पे अभ्यास द्वारा आपकी त्रुटियाँ जो है लगातार कम होती चली जाएगी। तो यही तो आपके सिद्ध करने का आपके थॉर्नडाइक ने प्रयास किया। तीन लॉज के अंदर जो है लॉ ऑफ जो प्रैक्टिस है इसको इसने अधिक महत्वता दी है। तो ऑप्शन आपके पास जो यहाँ पे सी ये राइट यहाँ पे हो जाएगा। साइकोलॉजी शब्द किन दो शब्दों से मिलकर बना है? बेसिक क्वेश्चन है। जब भी साइकोलॉजी आपको पढ़ाई जाती है बीएड में, डीएलएड में, जेबीटी में, जहाँ भी आपके पास इसको पढ़ाया जाता है, एनटीटी, कहीं भी आपके पास चाइल्ड साइकोलॉजी पढ़ाई जाती है, साइकोलॉजी का मतलब आपके पास साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति हमेशा आपको देखने को मिलती है। तो साइकोलॉजी शब्द की जो उत्पत्ति है दो शब्दों से मिलकर हुई है। अब ये दो शब्द कौन कौन से, ये आपसे पूछा गया है। दो शब्द आपके पास जो देखने को मिलते हैं वो थे साइकी प्लस लोगोस। अब देख लीजिए कहाँ पे है, किस ऑप्शन में है। साइकी प्लस लोगोस आपके पास कहाँ है, स्पेलिंग का विशेष तौर पे ध्यान देना, तो मुझे तो ऑप्शन डी दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक बार मैं भी ध्यान से देख लेता हूँ, G A S G A S, okay, यहाँ पे साइको गलत है, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे आपके पास राइट हो जाएगा। Psyche plus logos option D आपके पास यहाँ पे सही हो जाएगा। साइकोलॉजी शब्द जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, देखने में सारे सिमिलर लग रहे हैं, स्पेलिंग मिस्टेक है, बाकी और कुछ नहीं है। नेक्स्ट चलेंगे, operant conditioning behaviour and reinforcement is, बता दीजिए operant conditioning behaviour and reinforcement is क्या आपके रहेगा, क्या ये पॉजिटिव है, नेगेटिव है, बोथ है। बिहेवियर जो है और रिइंफोर्समेंट जो आपके पास होगी वो कैसी होगी, पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी। अकॉर्डिंग टू जो है B F Skinner operant conditioning theory में उसने बताया है, रिइंफोर्समेंट आपकी पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, डिपेंड करेगा सिचुएशन पे। तो ऑप्शन आपके पास क्या होगा, सी, बहुत। रिइंफोर्समेंट अगर आप जो है सही चीज़ों के लिए दे रहे हो तो पॉजिटिव है, अगर जो बुरी आदतों को ख़त्म करने के लिए नेगेटिव रिइंफोर्समेंट का यूज़ कर रहे हो तो वो वहाँ पे वो सही है, ठीक है। हैबिट फॉर्मेशन के लिए आपके पास इसको यहाँ पे यूज़ किया जाता है, अब डिपेंड करेगा कि किस सिचुएशन में यूज़ किया जा रहा है। चलिए साइकोलॉजी आपकी कंप्लीट होगी। थर्टी क्वेश्चन में से आपके इतनी मैं उम्मीद करता हूँ कि कम से कम आपके पास यहाँ पे ट्वेंटी एट तक जो हो गए होंगे क्लासेस वाले स्टूडेंट के सही, हो सकता है किसी के थर्टी आउट ऑफ थर्टी भी हो गए होंगे, जो मेरे दो तीन बैच में आपके पास हैं, जिनके पास नोट्स भी है उनके हो सकते हैं कि थर्टी भी आपके पास होगी। अच्छा एक और बात है, आपके लिए जो मॉक टेस्ट मैंने लगभग तैयार कर दिए हैं, अब लास्ट के जो है पंद्रह, हाँ पंद्रह के बाद आपको मॉक टेस्ट मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, है ना। पांच मॉक टेस्ट पुराने वाले हैं, पांच न्यू बनाए हैं, ठीक है। पांच ये न्यू ऐसे हैं कि आपके किसी भी क्लासेस को भी नहीं दिए गए हैं अभी तक, आपके यहाँ पे भी नहीं शेयर किए गए हैं यूट्यूब पे, तो ये गूगल फॉर्म के थ्रू आपके पास हैं, जैसे टेस्ट आपको मिलते हैं क्लासेस में, और पहले भी कई यहाँ पे चैनल के थ्रू आपको प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। इसको पंद्रह तक आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी थोड़ा सा शेड्यूल बिजी है क्योंकि अभी आप प्रिपरेशन कर लीजिए, तो मॉक टेस्ट लास्ट के जो दस दिन आप लगाना, दस मॉक टेस्ट होंगे तो दस मॉक टेस्ट दिन में एक मॉक टेस्ट आप लगा लेना, ठीक है। पोर्शन पर देख लेते हैं। धौलाधार श्रेणी है, कहाँ पे मंडी है, चंबा में, कांगड़ा में, कहाँ पे देखने को मिलती है, सभी में देखने को मिलती है। धौलाधार जो रेंज है ये मंडी, चंबा, कांगड़ा तीनों के अंदर आपके पास देखने को मिलती है, तो उपरोक्त सभी। धामी प्रजामंडल की स्थापना ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। धामी प्रजामंडल आपके पास कब देखने को मिलता है, तो धामी गोलीकांड हुआ था, कब हुआ था, 1939। तो यहाँ पे धामी प्रजामंडल भी 1939 में ही देखने को मिला, तो ऑप्शन आपके पास जो यहाँ पे सी दिया गया था बिल्कुल आपके पास ये ठीक था। अगला प्रश्न, मारकंडा नदी हिमाचल प्रदेश में जो है किस जिले में आपकी बहती हैं, तो ऑप्शन आपके पास दिए गए चंबा, सिरमौर, मंडी और शिमला। मारकंडा खड्ड, मारकंडा खड्ड या नदी खड्ड आपके पास वैसे है, नदी तो इसको कह नहीं सकते, लेकिन जो है कभी कभी इसमें पानी बरसात में आ जाता है ज़्यादा, तो उस करके आपके पास इसको नदी कहा जाता है। तो सिरमौर में आपके पास देखने को मिलती है।
ठीक है, सिरमौर की स्पेलिंग भी यहाँ पे गलत है, कोई बात नहीं, टाइपिंग मिस्टेक है इसमें। चंबा किस नदी के किनारे अवस्थित है? चंबा किस नदी के किनारे अवस्थित है बताना है। व्यास नदी, चिनाव, सतलुज और रावी। मुझे लगता है बताने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का अगर आप डी देखें, रावी नदी के किनारे आपके पास यहाँ पे चंबा अवस्थित देखने को मिलता है। कुछ को ये चिनाव लग सकता है, चिनाव नदी भुजिंद में प्रवेश जरूर करती है, लेकिन चंबा जो है, चंबा शहर की बात की जा रही है, किस नदी के किनारे है, तो रावी आपके पास रहेगा। थर्टी फाइव आपके पास कौन सी जो है पर्वत श्रृंखला सिरमौर को जो है शिमला से अलग करती है? तो कौन सी पर्वत श्रृंखला है? ये आपके पास शिमला की दक्षिण चोटी भी इसको कहा जाता है, शिमला के दक्षिण की चोटी है आपके पास एक्चुअल में, और ये आपके सिरमौर और शिमला को अलग करती हैं, जो कि आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का फर्स्ट ऑप्शन चूड़ चांदनी, जिसको आप चूड़धार भी कहते हो, ठीक है, जिसको आप चूड़धार भी कहते हो। इसकी हाइट भी कई बार पूछ ली जाती है। सिरमौर की सबसे ऊंची चोटी है, three thousand six hundred forty seven metre इसकी हाइट आपकी रहेगी, तो ये आपको ध्यान में रखना। साथ में एक और प्रश्न आपसे पूछता हूँ, अगर फीट में पूछा जाए तो फीट में इसकी हाइट कितनी है, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, हिमाचल की सबसे छोटी कृत्रिम झील। हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी कृत्रिम झील गोविंद सागर, पोंग, पंडोह, पराशर। ये सारी आपके पास जो झीलें देखने को मिल रही हैं, ये आपके पास जो तीन झीलें हैं, ये कैसी झीलें हैं? ये मानव निर्मित है, कृत्रिम आपके पास है। कृत्रिम का मतलब है जिनको बनाया गया है, ठीक है। दूसरी होती है प्राकृतिक, जो कि आपके पास नेचुरल आपके पास लेक देखने को मिलते हैं। ये है आपके पास मानव निर्मित कृत्रिम झील, जो आपके पास आर्टिफिशियल लेक कह सकते हैं, जो कि बांध बनाने से बनी है, ये समझ सकते हैं आप। तो यहाँ पे सबसे छोटी बात की गई है, तो थर्टी सिक्स का अगर आप देखिए ऑप्शन जो सी है पंडोह, ये इंपॉर्टेंट है। गोविंद सागर बिलासपुर, पोंग झील कांगड़ा, पंडोह झील मंडी। क्लियर है? जिनको नहीं पता था लग गया होगा, जिनको पता था बहुत अच्छी बात है। भुंडा उत्सव किससे संबंधित है? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, तो किस जो है जिले से संबंधित है ऐसे भी पूछा जा सकता है। तो कुल्लू में देखने को मिलता है आपके पास, ये तो पता होना चाहिए पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे जो है किस ऋषि से, परशुराम से हैं, लोमश ऋषि से, वरुण देवता या फिर गोविंद, गुरु गोविंद सिंह। तो यहाँ पे अगर आप ऑप्शन देखिए तो ऑप्शन बिल्कुल आसान से हैं और आसान से प्रश्न आपके पास है, तो मुझे लग नहीं रहा कि समस्या किसी को होगी। थर्टी सेवन का ऑप्शन बी परशुराम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, I I A S Shimla में कहाँ है? आई आई ए एस कहाँ पे आपके पास है? एक्चुअल में ये एडवांस स्टडी है, एडवांस स्टडी ये क्वेश्चन है, ठीक है।
बता दीजिए। समर हिल है आपके पास, ऑब्जेक्टरी हिल है, बेनोट्री है या फिर जाखू हिल है, किस हिल्स पे आपके पास ये देखने को मिलता है जो एडवांस स्टडी आपके पास है? क्वेश्चन नंबर 38 का B, Observatory hill is the right answer. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 39, जातक किला किसने बनाया? पहली बात जातक किला है कहाँ पे ये, ठीक है, ये सिरमौर में आपके पास है। दूसरी बात किसने बनाया था, तो ये बनाया था आपके पास गो आपके पास गोरखा कमांडर आपके रहे जो कि कौन थे, ऑप्शन अगर आप 39 का सी देखिए रणजोर सिंह, ये यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर 40, हिमाचल प्रदेश में जो है केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल कौन थे? तो कौन आपके रहे थे? S Chakravarti, Bajrang Singh Bahadur, N C Mehta, Karam Singh Thakur. तो इसमें तो कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, बेसिक क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 40 की अगर मैं बात करूं तो केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल, केंद्र शासित प्रदेश कब से बना था? 1956 से लेकर 1971 तक आपके पास केंद्र शासित प्रदेश रहा। तो इसमें पहले उपराज्यपाल आपके बजरंग बहादुर आपके चुनेंगे। ऑप्शन यहाँ पे जो बी था ये आपके यहाँ पे ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी सभी को पता होगा कौन सी है, तो ऑप्शन फर्स्ट बलह घाटी, जो कि कहाँ पे आपके पास है, मंडी में है। नेक्स्ट, कालका शिमला रेलवे लाइन में कुल कितनी सुरंगें? ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी का बना रहता है, लेकिन अगर आप एक ऑप्शन पर ध्यान दें तो ऑप्शन बहुत दूर दूर है। दूर दूर का मतलब है कि नियर बाय नहीं है, तो 103 राइट होगा। बाकी 102 भी ऑप्शन में दिया जा सकता है, 101 भी दिया जा सकता है, लेकिन जो है 103 पहले था तो अब शायद ये और आपके गिर गई है, तो 102 में भी एट प्रेजेंट हो सकती हैं। तो ऑप्शन पर ध्यान देना, अगर 102 के नियर बाय कोई ऑप्शन नहीं है तो फिर वो राइट आपके पास होगा। 17 अगस्त 1947 को भारतीय संघ में विलय होने वाली पहली रियासत इनमें से कौन सी थी? 17 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संघ में विलय होने वाली पहली रियासत हिमाचल प्रदेश की कौन सी देखने को मिली? 43 की अगर मैं बात करूं, ऑप्शन जो डी यहाँ पे है ये देखने को मिलती है ठियोग रियासत। इंपॉर्टेंट है, ये आपसे प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में इंडियन नेशनल कांग्रेस की शाखा की शुरुआत कब से मानी जाती है? 44 की अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन यहाँ पे निस्संदेह 1921 आपके पास हो जाएगा, क्योंकि 1921 में आपके पास गांधी जी शिमला आए थे और उनके आगमन से यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की शाखा की शुरुआत आपकी मानी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी घाटी हैंगिंग वैली है? हैंगिंग वैली के नाम से किसे जाना जाता है? हैंगिंग वैली, दून घाटी, पिन घाटी, पांगी घाटी, रावी घाटी। क्वेश्चन नंबर 45 का ऑप्शन जो बी है पिन घाटी आपके पास हैंगिंग वैली के नाम से इसको जाना जाता है। नेक्स्ट है आपके पास कुल्लू की छोटी काशी किसे कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 46, कुल्लू की छोटी काशी निस्संदेह पता होगा निरमंड।
ऑप्शन सी। राजनीति की शतरंज नामक पुस्तक के लेखक, एचपीजी के से क्वेश्चन बन जाते हैं, कम से कम टेन से ट्वेल्व क्वेश्चन आपके देखने को मिलते हैं आपके एग्जाम में, किसी भी स्ट्रीम से आप हो, medical non medical does not matter. राजनीति की शतरंज नामक पुस्तक के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर 47 में ऑप्शन जो फर्स्ट आपके पास रहेगा Shanta Kumar is the right answer. Next, Indrakila पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो इंद्रकिला पर्वत चोटी है हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलती है, किस जिले में आपके पास देखने को मिलती है प्रश्न आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन अगर आप देखें तो चंबा मंडी, ऑप्शन अगर आप देख ले चंबा मंडी कांगड़ा कुल्लू, क्या आपके पास होगा? क्वेश्चन नंबर 48 ऑप्शन इसमें अगर आप देखिए Mandi is the right answer, माफ कीजिएगा मंडी नहीं है, ऑप्शन आपके पास डी कुल्लू है। ठीक है, तो मैं एक्चुअल में कुल्लू कहना चाह रहा था, मंडी फर्स्ट सेकंड में दिख गया तो उस करके मंडी निकल गया। कुल्लू आपके पास इंद्रकिला पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश में कुल्लू में है। हिमाचल प्रदेश में पथ परिवहन निगम एचआरटीसी कब बना? HRTC Himachal road transport corporation कब आपके पास इसकी स्थापना की गई, ये प्रश्न। 49 का अगर मैं बात करूं तो सभी को पता होगा, ऑप्शन जो यहाँ पे 1974 right answer. Next question number 15, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है? क्वेश्चन नंबर 50 का निस्संदेह सभी को पता होगा, 82.80%। तो option D is right answer. Next question number 51, Gadasru झील किस जिले में स्थित है? गड़ासरू एक झील है, किस जिले में आपके पास देखने को मिलती है? ऑप्शन आपके पास दिए गए मंडी, चंबा, बिलासपुर या इसमें से कोई नहीं। तो गड़ासरू झील जो आपको देखने को मिलेगी क्वेश्चन नंबर 51 का जो बी है ये आपके पास यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, हिमाचल की झीलें जो है इंपॉर्टेंट, उसकी जो है मैंने एक लेक करके एक ट्रिक वीडियो बनाई है, तो ऐसे सर्च करना Himachal Pradesh all lakes trick video quality learn point आगे लिख देना, आ जाएगी सारी, तो सारी झीलें आपको याद हो जाएगी जितनी हिमाचल प्रदेश में इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपके पास है बिलासपुर को जो है हिमाचल प्रदेश में मिलाने से पहले हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल आपके पास कितना था? तो ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं, तो कितना आपके पास क्षेत्रफल देखने को मिलता है ये आपने यहाँ पे बताना है। तो ऑप्शन आपके पास फर्स्ट है, सेकंड आपके पास है, थर्ड है, फोर्थ है, इसमें से आपके पास राइट क्या होगा? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। हिमाचल प्रदेश को जो है बिलासपुर, जो बिलासपुर को हिमाचल प्रदेश में कब मिलाया गया, एक तो ये प्रश्न भी बनता है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। 1954 की बात है, तो 1954 में मिलाया गया था। बात की जाए यहाँ पे इससे पहले हिमाचल प्रदेश का जो क्षेत्रफल कितना था, जो आपसे एक्चुअल में क्वेश्चन पूछा गया है, तो 27,018 वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन जो बी था ये यहाँ पे राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट, शानन परियोजना मंडी में कौन सी नदी पर है? बताना आपने, जो शानन विद्युत परियोजना है ये मंडी में आपके पास कौन सी नदी पर देखने को मिलती है? ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं, शानन विद्युत जल परियोजना, सतलुज, व्यास, उहल और चिनाब। इसको रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन नंबर आपके पास यहाँ पे देखने को क्या मिल रहा है, क्वेश्चन नंबर 43। राइट आंसर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे किस में देखने को मिलेगी? ये देखने को मिलती है ओहल में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, बांदली वन्य जीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? बांदली वन्य जीव अभ्यारण्य आपके पास किस जिले में देखने को मिलते हैं? तो ये आपने बताना है किस जिले में आपके पास हैं। तो ऑप्शन है कुल्लू, मंडी, चंबा या फिर सोलन। बांदली वन्य जीव अभ्यारण्य, question number 54, Mandi. Mandi is a right answer, बिल्कुल मंडी आपके सही होगा। नेक्स्ट, दुर्लाची दर्रा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में? दुर्लाची किस जिले में आपके देखने को मिलेगा? तो सभी को पता होगा, ऑनलाइन क्लासेस वालों को तो निस्संदेह पता होगा। एचपीजीके की जो सीरीज में आपके चला रखी है उसमें भी हमने ये कई बार आपकी देखा है कि दुलाची जो पास है कहाँ पे देखने को मिलता है, तो ये देखने को मिलेगा 55 का ऑप्शन जो बी जो भी कर रहे हैं या बी जिसने भी कहा है बिल्कुल आपके पास ये ठीक होगा, कुल्लू। ठीक है जी, नेक्स्ट पे आ जाइए। मंडी के जिले के धौलाधार पर्वत श्रृंखला का सर्वोच्च शिखर कौन है? धौलाधार पर्वत श्रृंखला मंडी में देखने को मिलती है, इसका सर्वोच्च शिखर आपने बताना है। तो मंडी जिले के धौलाधार का सर्वोच्च शिखर इसमें से क्या है? तो सभी को पता होगा Nagru. Option C is the right answer. Question number 56 था, 40 57, चंबा के जो किस राजा ने औरंगजेब को मंदिर गिराने के आदेश को ठुकरा दिया था? बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। किस राजा ने औरंगजेब के आदेश को ठुकराकर यहाँ पे जो है मंदिर पर, हिमाचल के जो सो मंदिर थे उन पे सोने की जड़ी आपके या मुर्जी चढ़ा दी थी, कुछ इस तरह से एक प्रश्न बन जाता है, तो बहुत बार एग्जाम में प्रश्न बनता है। 57 का आपने बताना है, तो ये आपके पास चतर सिंह थे, ऑप्शन जो डी है ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश को जो 18वां राज्य बनाने की जो घोषणा आपकी किसने की थी? 18वें राज्य के रूप में हिमाचल प्रदेश आपके अस्तित्व में आता है 1971 में। इसकी घोषणा गिरजा मैदान से की थी, किसने की थी? तो ऑप्शन अगर आप देखें तो 58 का option first Indira Gandhi is right answer और निस्संदेह सभी को पता होगा। वायसरीगल लॉज को कब राष्ट्रपति का निवास स्थान निर्धारित किया गया? तो वायसरीगल लॉज कब आपके पास राष्ट्रपति का निवास स्थान बनता है? तो ये आपके पास ऑप्शन जो दिए गए हैं, अगर यहाँ पे देखिए तो 1947 को इसको राष्ट्रपति का जो निवास स्थान निर्धारित किया गया, ठीक है, वायसरीगल को।
हिमाचल प्रदेश का जो है, हिमाचल प्रदेश में जो है विधानसभा को भंग कब किया गया? कब किया गया हिमाचल प्रदेश में विधानसभा को भंग? ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। विधान परिषद, विधानसभा को भंग करके विधान परिषद का जो गठन आपके हिमाचल में हुआ था, हालांकि बाद में विधान परिषद से वापस इसको विधानसभा में आपके सम्मिलित किया गया। कब की बात है? क्वेश्चन नंबर 60 की अगर मैं बात करूँ तो ये 1956 की बात है। ऑप्शन जो बी था ये यहाँ पे राइट हो जाना था। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन आपके पास यहाँ पे रहेगा क्वेश्चन नंबर 61, केंद्रीय विधान परिषद में जो है किसने बम फेंका था? तो सभी को पता होगा ये कौन आपके पास थे। एक तो व्यक्ति आपके पास है भगत सिंह, दूसरे इसमें जो व्यक्ति आपके रहे तो कौन देखने को मिलते हैं? ये देखने को मिलते हैं आपके पास बटुकेश्वर दत्त। तो ऑप्शन जो सी है ये आपके पास यहाँ पे ऑप्शन सी नहीं होगा, ऑप्शन जो ए और सी दोनों आपके पास यहाँ पे सही होंगे, तो ऑप्शन ए और सी, ऑप्शन यानी कि डी सही होगा। संविधान के जो है किस अनुच्छेद के आधार पर राज्यों में संवैधानिक तंत्र फेल होने की जो स्थिति में है राष्ट्रपति शासन आपके लगाया जाता है? सभी को पता है राज्यों में संवैधानिक तंत्र अगर फेल हो जाता है तो राष्ट्रपति शासन आपके लगता है। किस आर्टिकल के अंतर्गत ये प्रावधान है? आर्टिकल 356 यानी कि option C is a right answer. आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर आपके पास यहाँ रहेगा, विश्व रक्तदान दिवस आपके कब मनाया जाता है? विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? बहुत बार रिपीट आपके हुआ है, इवन मॉक टेस्ट के अंदर ही रिपीट आपके क्वेश्चन हुआ है। बता दीजिए रक्तदान दिवस आपके कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन अगर आप यहाँ पे सी अगर आप कर रहे हो 14 जून तो राइट आपके पास हो जाएगा। नेक्स्ट 64, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु, माफ कीजिएगा यहाँ पे राजनीतिक नहीं, आपसे आध्यात्मिक आपके पूछे गए। तो महात्मा गांधी के आध्यात्मिक गुरु आपके इसमें से कौन थे? गोपाल कृष्ण, लाला लाजपत राय, लियो टॉल्स्टॉय आपके पास रास बिहारी घोष। तो यहाँ पे आध्यात्मिक पूछेंगे तो अध्यात्म के साथ जुड़ने का जो संबंध है, लियो टॉल्स्टॉय की लेखनी से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रहे हैं गांधी जी, इनके आध्यात्मिक गुरु आपके माने जाते हैं। राजनीतिक गुरु के तौर पे आपके पास गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन ए फिर आपके राइट हो जाना था, लेकिन अभी जो राइट आपके पास है Leo Tolstoy, option C. Next, जनसंख्या के हिसाब से भारत का पूरे विश्व में कितना प्रतिशत है? एरिया वाइज आपने बताना है, पूरे विश्व का जो आपके पास जनसंख्या का कितने प्रतिशत जनसंख्या भारत में आपके निवास करती है अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस, 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग आपने बताना है, क्योंकि 2021 में तो भी सेंसस आपके होनी थी लेकिन हुई नहीं है। हालांकि अब ये परसेंटेज यहाँ पे बढ़ चुका है, लेकिन अभी आंकड़े आपके पुराने ही हैं तो निस्संदेह पुराना ही सही होगा। तो ऑप्शन अगर आप यहाँ पे देखें 65 का फर्स्ट 17.5% आपके पास ये पॉपुलेशन आपके पास कवर करती है, पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन का 17.5% इंडिया में रहता है। एरिया की बात करूँ, इंडिया जो एरिया कवर करता है वो 2.4% आपके एरिया कवर करता है पूरे विश्व का। ठीक है, तो एरिया तो मुश्किल लगता है कि चेंज मुश्किल हो सकता है कि होना, क्योंकि 2.4% है तो 2.4% है। इंडिया अपना एरिया किसी को देने वाला नहीं है, किसी और का मिल जाए तो 2.5 हो सकता है, लेकिन 2.4 से 2.3 नहीं हो सकता। अब ये चांसेस आपके ना के बराबर हैं। नेक्स्ट, संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? बहुत अच्छा प्रश्न है और मैक्सिमम स्टूडेंट को आ जाएगा समझ क्या प्रश्न आपसे पूछा गया है। 389, ठीक है, 389 भी आगे डिवाइड थे दो भागों में। कैसे थे? एक था आपके पास 296 प्लस 93। 296 कहाँ से थे? ब्रिटिश भारत के प्रांत, ठीक है, 90 देसी रियासतों से, इनको प्लस करके बनता है 389। हालांकि बाद में भारत जब आज़ाद हुआ उसके बाद जो आपके पास आज़ाद भारत में जो संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या रह गई थी वो 299 रह गई थी, जिसमें से 229 ब्रिटिश भारत के प्लस 70 आपके पास देसी रियासतों से आपके पास देखने को मिलते। तो छोटे छोटे फैक्ट लेकर चलना। तो ऑप्शन यहाँ पे जो होगा C, C is right answer. Next चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपके पास रहेगा यहाँ पे, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो मूल कर्तव्य है, ड्यूटीज की बात की गई है। अब ड्यूटीज आपसे पूछा गया, ड्यूटीज किस देश के संविधान से ली गई है। मूल कर्तव्य जो आपके पास अंकित किए गए हैं ये लिए गए थे आपके पास। ऑप्शन अगर आप 67 का देखें तो कौन सा आपके पास राइट होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी दिया है जो कि आपके पास रूस है। पहले आपके पास ये क्या था, यूएसएसआर आपके पास था, विघटन इसका हुआ, उसके बाद आपके पास उत्तराधिकारी के रूप में रशिया जो वर्तमान में रूस है ये आपके पास उभर कर आता है। यहाँ से जो है भारतीय संविधान के अंदर है मूल कर्तव्यों को अंकित किया गया है। 1976 में एक अमेंडमेंट देखने को मिला 42 अमेंडमेंट के अंतर्गत, ठीक है, बयालीसवां संविधान संशोधन, इसके अंतर्गत मौलिक कर्तव्य जो है रूस के संविधान से भारतीय संविधान के अंतर्गत आपके रखे गए हैं। संघ और राज्य में जो संबंध है सभी का जो वर्णन है संविधान के किस भाग में है? संघ और राज्य का संबंध का जो वर्णन है संविधान के किस भाग में है, एक प्रश्न। किस अनुसूची में है, यानी कि आपके पास किस शेड्यूल में है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो अभी तो प्रश्न क्या पूछा गया है, प्रश्न पूछा गया कि भारतीय जो संविधान के किस भाग में संघ और उसके राज्य के संबंध में जो है वर्णन आपके देखने को मिलता है। तो भाग दिए गए, भाग 9 है, भाग 18 है, भाग 11 है और भाग आपके पास यहाँ पे 15 है। क्वेश्चन नंबर 68 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जो आपके पास राइट हो जाएगा पार्ट इलेवन। शेड्यूल अगर पूछा जाता तो शेड्यूल आपके पास कौन सा होता? सेवन्थ शेड्यूल। सातवीं अनुसूची में आपके पास तीन अनुसूचियां जो दी गई है, सातवीं अनुसूची के अंदर तीन सूचियां, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। यही तो है राज्य और आपके पास संघ के भी शक्तियों का विभाजन। हालांकि विधायी शक्तियों की बात की जा रही है यहाँ पे। संसद की संयुक्त अधिवेशन की जो बैठक की अध्यक्षता है कौन करता है? संयुक्त बैठक यानी कि ज्वाइंट सेशन। पिछले सेशन में भी था ये वाला क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन। आर्टिकल 108 के अंतर्गत प्रेसिडेंट इसको बुलाता है, अध्यक्षता करेगा लोकसभा का अध्यक्ष। ऑप्शन जो यहाँ पे बी था ये आपके यहाँ पे राइट था। देशांतर रेखा में क्या बताती हैं? तो देशांतर रेखा पहले तो पूरी पृथ्वी के अंदर जो देशांतर रेखा है, कुल कितनी देशांतर रेखा है ये प्रश्न। भारत में कौन सी एक देशांतर रेखा है जो भारत का टाइम आपके डिसाइड करती है कि भारत जो है साढ़े पाँच घंटे आगे हैं, कहाँ से? लंदन से। ये कैसे हमें पता लगेगा, किस एक देशांतर रेखा से लगेगा, ये पता होना चाहिए। फिलहाल देशांतर रेखा जो आपके क्या बताती हैं, देशांतर रेखा अभी बातों बातों में हमने बात कर ली, समय की बात की बताती हैं। तो कित क्या आपके टाइम हो रहा है, टाइम आपके पास पूरी कंट्रीज़ के अंदर जितने भी पूरे वर्ल्ड में कंट्रीज़ है वो यहाँ पे देशांतर रेखा जो कि आपके पास जीरो डिग्री देशांतर रेखा है, ग्रीनविच लंदन से आपकी ये खींची गई है, ये आपके पास पूरी जो है पूरे वर्ल्ड का टाइम आपके डिसाइड करती है कि किस वर्ल्ड के अंदर कौन सा टाइम आपके चल रहा है। रविंद्रनाथ टैगोर को जो है गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? ऑप्शन महात्मा गांधी, आपके सुभाष चंद्र बोस, राजेंद्र प्रसाद, मदन मोहन मालवीय। तो रविंद्रनाथ टैगोर को गुरु की उपाधि, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके पास है। क्वेश्चन नंबर 71 की अगर मैं बात करूं तो ये आपके पास महात्मा गांधी ने आपकी कहा था, इंपॉर्टेंट है, option first is right answer. Bharat का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? भारत का बिस्मार्क आपके किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं। बिस्मार्क आपके किसे कहा जाएगा? आयरन मैन किसे कहा जाता है? तो आयरन मैन को ही आपके भारत का बिस्मार्क आपके पास लौह पुरुष आपके कहा जाता है। तो ऑप्शन अगर आपके 72 का देखें तो यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल आपको ऑप्शन सी में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट चलेंगे, ऐसे कौन से प्रधानमंत्री है जिनका निधन भारत से बाहर हुआ है? तो ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री या फिर जेपी कृपलानी, इंदिरा गांधी। इनमें से किसका निधन भारत से बाहर हुआ है जो कि प्रधानमंत्री के तौर पे अपने सेवाएं आपके दे रहे थे, प्रधानमंत्री रहते हुए किसका निधन आपके हुआ है? तो यहाँ पे अगर बात की क्वेश्चन नंबर 73 का लाल बहादुर शास्त्री आपके पास यहाँ पे सही होगा। ऑप्शन की अगर बात करें, ऑप्शन यहाँ पे सी सही होगा। ताशकंद ये गए थे तो उस समय की ये बात है, उनका निधन यहाँ पे हो गया था। संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया?
तो राइट टू प्रॉपर्टी एक राइट आपके पास होता था, ठीक है, आर्टिकल 31 में। हालांकि 19 एफ के अंदर भी बात की गई है, लेकिन आर्टिकल 31 इंपॉर्टेंट है, इसको निरस्त आपके किया गया। तो किस अमेंडमेंट के अंतर्गत इसको निरस्त आपके किया गया, किस जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंतर्गत इसको हटाया गया, ये प्रश्न आपसे पूछा गया। अमेंडमेंट आपके जो देखने को मिला, क्या 44 था, 42 था, 54 था, 46 था, कौन सा अमेंडमेंट था जिसके अंतर्गत आपके पास यहाँ पे इसको हटा दिया गया? तो यहाँ पे अगर राइट आंसर की मैं बात करूँ तो 74 का जो फर्स्ट ऑप्शन है 44 अमेंडमेंट कब देखने को मिला, 1978 में। आपकी बुक में 1979 भी हो सकता है, तो कोई ज़्यादा दिक्कत लेने वाली बात नहीं, एक्चुअल में 78 आपके पास राइट है। भारत की कोकिला किसे कहा जाता है? बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है आपके भारत की कोकिला। क्वेश्चन नंबर 75 सभी को पता है, सरोजिनी नायडू, ठीक है। लता मंगेशकर को कहा जाता है स्वर कोकिला, ठीक है। कुछ को लगेगा कि कोकिला है तो नहीं आता है तो लगा दिया, फिर आपके पास लता मंगेशकर, तो ये फिर आपके पास आपका आंसर एक यहाँ पे गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न, पंचतंत्र किसकी रचना है? प्रश्न आपके पास दिया गया, पंचतंत्र किसकी रचना है, जो कि लौकिक साहित्य का भाग है, ठीक है। लौकिक साहित्य के अंदर आपके पास आता है पंचतंत्र। ये इतिहास को जानने का एक स्रोत है, लौकिक साहित्य के अंदर देखा जाता है पंचतंत्र। इसकी रचना किसने की है? क्वेश्चन नंबर 76 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे ऑप्शन जो है विष्णु शर्मा पंचतंत्र की जो है रचनाकार आपके पास देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट 47, क्वेश्चन नंबर 47 क्या कहता है? बिहू लोक नृत्य जो आपके बिहू नृत्य जो है किस राज्य का नृत्य है? देखिए लोक नृत्य, शास्त्रीय लोक नृत्य अलग है, लोक नृत्य अलग होते हैं। शास्त्रीय लोक नृत्य देख लेना, ये बिहू एक नृत्य है जो कि किस राज्य से संबंधित है, तो शास्त्रीय लोक नृत्य भी एक बार आप जो है गो थ्रू कर लेना एग्जाम से पहले। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो देखने को मिलेगा ऑप्शन आपके पास जो बी था, Assam is right answer. Next question number 78, Duma किस देश की संसद का नाम है? ड्यूमा किस देश की संसद का नाम है? क्योंकि संसद के नाम पूछे जाते हैं, जैसे भारत में जो है संसद को पार्लियामेंट या संसद ही कहा जाता है, जिसके कि दो सदन हैं। वैसे ही जापान में जो आपके पास है इसको ड्यूमा आपके पास कहा जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे अगर देखें तो ड्यूमा किस देश की संसद का नाम है? जापान में इसको डाइट कहा जाता है, माफ कीजिएगा, डाइट इसको जापान में कहा जाता है। तो यहाँ पे पूछा क्या गया, ड्यूमा पूछा गया कि ड्यूमा किस देश की संसद का नाम है। 78 का जो आपके पास यहाँ पे जो होगा ऑप्शन सी रूस राइट हो जाएगा, ठीक है। डाइट जो है जापान की है।
ठीक है, इजराइल की नेसेट है, तो ये भी ध्यान रखना। रजत क्रांति किससे संबंधित है? एक तो प्रश्न ऐसे बन जाते हैं कृषि से संबंधित कि कौन सी क्रांति किससे संबंधित, तो यहाँ पे रजत क्रांति पूछा है। तो रजत क्रांति क्या अंडा उत्पादन, मसाला, कपास या फिर फल उत्पादन? ऑप्शन आपके पास 79 में दिए गए हैं। ऑप्शन अगर आप देखिए 79 का जो हो जाता है यहाँ पे आपके पास, अगर हम बात करें रजत क्रांति, तो रजत क्रांति किससे संबंधित है? ये देखने को मिलती है अंडा उत्पादन से, एग के प्रोडक्शन से। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाना था। विटामिन के, विटामिन के की जो कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन से आपने बताना है कि के से कौन सा रोग होता है। ए से रतौंधी होता है, बी से बेरी बेरी, सी से स्कर्वी, डी से रिकेट्स। और आपके पास विटामिन ए की कमी से जो कौन सा रोग होता है, ये जो देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है रक्त का जो थक्का जमता है उसमें कमी, यानी कि क्लोट जो बनता है आपके, वो क्लोट आपके पास नहीं बनता है, जिससे जो है लगातार खून का बहाव आपके देखने को मिलता है। रक्त थक्का की जो कमी है वो विटामिन के की कमी के कारण आपके पास देखने को मिलती है। तो ऑप्शन अगर आप यहाँ पे सी देखिए, ये यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? तो वर्मी कल्चर आपके पास इसमें से किससे संबंधित है? ऑप्शन आपके पास वनों के संरक्षण से, केंचुआ पालन से, मधुमक्खी पालन से या रेशम उत्पादन से। वर्मी कल्चर, ये कल्चर से भी प्रश्न, हॉर्टिकल्चर, वर्मी कल्चर, सेरीकल्चर, एग्रीकल्चर, इसके अलावा आपके पास जो है पीसी कल्चर, मेरी कल्चर, ये सारे कल्चर जितने भी है ये व्यापारिक उत्पादन आपके पास जो रहता है कृषि का, उससे संबंधित रहते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न जो पूछा गया उस पर आते हैं। वर्मी कल्चर आपसे पूछा जा रहा है, तो वर्मी कल्चर किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 81 का अगर आप देखिए तो केंचुआ पालन, ऑप्शन जो बी है ये राइट है। ठीक है, बाकी के ऑप्शन का पता आपको होना चाहिए कि कौन कौन किससे संबंधित। भारतीय संविधान के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? किसी का गलत हो ही नहीं सकता, तो समय भी क्यों खराब करना। संवैधानिक सलाहकार पूछे हैं तो सीधे आपके पास ऑप्शन जो बी होगा राइट आपके हो जाएगा। नेक्स्ट 83, शिमला को भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया? सीधी सीधी बात है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके पास, किसने बनाया था? हालांकि घोषणा आपके डलहौजी ने की थी, तो उस करके कुछ स्टूडेंट आपके पास ज़्यादा दिमाग लड़ा रहे होंगे, तो यहाँ पे आपको लग सकता है कि आपके पास क्या आपके पास होगा। तो यहाँ पे जो ऑप्शन जो देखने को मिलेगा, ये देखने को मिलेगा आपके पास ऑप्शन जो है लॉरेंस के प्रयासों से ये बनी थी। ऑप्शन जो सी था 1964 की बात है, लॉरेंस के प्रयासों से। 19 कहाँ होगा, 18 होगा, 1864 आपके पास होगा। तो 1864 की बात है कि लॉरेंस के प्रयासों से जो ग्रीष्मकालीन राजधानी इसको बनाया गया था। हालांकि घोषणा कौन करते हैं, डलहौजी आपके करते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ऊपर आपके पास 82 हो गया, यहाँ पे आपके पास 83 हो गया। नेक्स्ट, राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो क्वेश्चन नंबर अगर आप 80, अभी आपके पास सीरियल नंबर यहाँ पे गड़बड़ हो गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं। तो राज्यसभा का कार्यकाल आप देखिए तो राज्यसभा का कार्यकाल जो कितना आपके देखने को मिलता है, तो सभी को पता है कि राज्यसभा का तो कार्यकाल होता ही नहीं है। यानी कि ऑप्शन अगर आप 84 का डी देखिए तो 84 का डी क्या कहता है, स्थायी रूप से, यानी कि परमानेंट हाउस है, इसका तो आपके पास कार्यकाल अपना होता ही नहीं है, ये तो परमानेंट हाउस है, इसका कभी विघटन आपके हो ही नहीं सकता। तो स्थायी रूप से इसका कार्यकाल देखने को मिलता है, जो कि कभी आपके इसको कभी आपके विघटित किया ही नहीं जा सकता। 85 क्वेश्चन नंबर 85 क्या कह रहा है कि संविधान परिचय देती है, अधिनियम, संसद, संविधान का परिचय इसमें से कौन देगा? अधिनियम देंगे, संसद देंगे, प्रस्ताव प्रस्तावना या फिर विधेयक। प्रियम्बल सभी को पता होगा। तो संविधान का परिचय जो कौन देता है, तो संविधान का परिचय आपके पास 85 की अगर मैं बात करूँ, प्रियम्बल आपके पास यहाँ पे देता है, प्रस्तावना देती है। क्वेश्चन नंबर 86, दह साला बंदोबस्त, ये एक बंदोबस्त लागू किया गया था, किसने किया था दह साला बंदोबस्त? ऑप्शन 1 2 3 4 दिए हैं, बता दीजिए। हिस्ट्री से क्वेश्चन आपके पास है। दह साला बंदोबस्त, इसको लागू करने का जो कह सकते हैं दायित्व टोडरमल को जाता है। ये दीवान थे आपके पास और नौ रत्नों में से एक थे, अकबर के जो नौ रत्न थे उसमें से एक थे आपके पास टोडरमल। चलिए नेक्स्ट, गणपति उत्सव की जो है बाल गंगाधर तिलक द्वारा शुरुआत कब की गई? पहली बात, गणपति उत्सव किसने शुरू किया? बाल गंगाधर तिलक ने। कब शुरू किया गया? दूसरा प्रश्न, दो प्रश्न यहाँ पे निकलते हैं। 87 का अगर आप ध्यान से देखें तो 87 में आपके पास 1893 इज द राइट आंसर. दो प्रश्न, बाल गंगाधर तिलक ने जो है 1893 में गणपति उत्सव की शुरुआत की। स्थायी सेना की जो है प्रथा किसने प्रारंभ की? पहले अस्थायी तौर पर सेनाएं थी, लेकिन इसमें स्थायी सेना किसने आपकी पहली बार इसकी शुरुआत की और काफ़ी सराहनीय प्रयास था और यहाँ पर इसकी जीत भी आपकी हुई थी। और ये अलाउद्दीन खिलजी ने पहली बार स्थायी तौर पर सेना की शुरुआत की, दाग और हुलिया प्रथा अपनाई, यहाँ तक कि नगद वेतन की जो व्यवस्था है, प्रथा है, इसने आपके शुरू की। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा इनमें से किसे कहा जाता है? तो सभी को पता होगा 1854 का जो है वुड डिस्पैच, 1854 का वुड डिस्पैच डलहौजी के समय। ऑप्शन जो 89 का क्या होगा? 89 का यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। ठीक होगी बात। चलते हैं नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपके पास है 90, सहायक संधि किसने लागू की?
सहायक संधि में से किसने लागू की? गवर्नर जनरल कौन से आपके पास रहे, कौन से भारत के वायसराय रहे, कौन थे आपके पास जिसने सहायक संधि आपके लागू की? तो 90 की अगर मैं बात करूँ तो वेलेजली के समय देखने को मिली। और वेलेजली कौन है? तो वेलेजली जो आपके पास हैं ये आपके पास बंगाल के गवर्नर जनरल थे। ताना भगत आंदोलन कब हुआ था, कब ये आंदोलन देखने को मिला? आ जाते हैं ऐसे प्रश्न, एक दो आंदोलन इंडियन नेशनल मूवमेंट में जो आपकी ज़्यादा हाईलाइट नहीं रहे वो प्रश्न पूछने की संभावना रहती है। तो 91 की अगर मैं बात करूं तो 1914 में आपके पास ये ताना भगत आंदोलन आपके देखने को मिलता है। ऑप्शन सी आपके पास राइट रहेगा। 92 सबसे अधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला आपके कौन था? 92 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सिरमौर, ऑप्शन जो डी है निस्संदेह राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। भारत से बाहर किस मुगल शासक का मकबरा है? तो जितने भी आपके पास जो मुगल शासक हुए, चाहे बाबर हुआ, हुमायूं, अकबर आपके पास हुआ, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और आपके पास बहादुर शाह जफर, ये सारे मुगल शासक थे। इसमें जो है भारत से बाहर जो है तीन के मकबरे देखने को मिलते हैं। एक तो बाबर का मकबरा देखने को मिलता है, ठीक है, तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर आप 93 के हिसाब से देखो तो बाबर राइट है। दूसरे आपके पास जहांगीर का मकबरा, तीसरे जो है बहादुर शाह जफर। तो बहादुर शाह जफर का मकबरा भी आपके पास भारत से बाहर देखने को मिलता है। तो ये तीन शासक रहे जिनके मकबरे भारत से बाहर आपके देखने को मिले। 94 विलग्राम का युद्ध आपके कब हुआ? बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है। तो 94 की अगर मैं बात करूं तो सीधी सीधी बात है नाइन जो है 1540 की बात है, 1540 में आपके पास विलग्राम का युद्ध आपके देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 95, हुमायूं नामा किसने लिखी? पूछे जाते हैं प्रश्न, बुक से पूछे जाते हैं कि कौन सा आपके पास पुस्तक किसने लिखी। इसके हुमायूं नामा जाहिर सी बात है हुमायूं से संबंधित थी, तो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो 95 की बात है कि हुमायूं नामा जो आपके पास 95 क्वेश्चन है, हुमायूं की बहन थी गुलबदन बेगम, इनके द्वारा हुमायूं नामा आपके लिखी गई थी, हुमायूं से संबंधित थी हुमायूं नामा। नेक्स्ट, समाचार पत्रों पर पत्रों पर जो प्रतिबंध हटाने का जो श्रेय है इनमें से किसको जाता है? समाचार पत्रों पर से प्रतिबंध हटाने का श्रेय किसे प्राप्त है? Charles Metcalfe, Lord Ripon, Warren Hasting, Lord Minto. 96 की अगर मैं बात करूं तो चार्ल्स मेटकॉफ आपके पास यहाँ पे राइट हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट मेटकॉफ ने जो है प्रतिबंध हटाया था, इसी कारण जो है ये इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं चार्ल्स मेटकॉफ। हालांकि जो है बात की जाए भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता, ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट, भारत में पहली रेल आपके कब चली? पहली रेल, पहली ट्रेन, पहली रेल आपके पास कब चली? तो पहली ट्रेन आपके पास जो देखने को मिलती है डलहौजी के समय। कब की बात है? 1853 की बात है। तो डेफिनेटली 1853 दो जगह है, तो कहाँ क्या आप पे राइट है? राइट है 16 अप्रैल, 16 अप्रैल 1853 को पहली ट्रेन आपके चलती है बम्बई से लेकर ठाणे, ठीक है, बम्बई से लेकर ठाणे तक चली, 34 किलोमीटर रही थी और कुछ याद रखने की ज़रूरत आपको है नहीं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर 90 है, दिन और रात कहाँ पर बराबर होते हैं? किस जगह पर दिन और रात बराबर होते हैं? तो जहाँ पे 12 घंटे का दिन होगा, 12 घंटे की रात होगी, इस तरह से कह सकते हैं दिन और रात आपके कहाँ पर बराबर होते हैं। क्वेश्चन नंबर 98 की अगर बात करें तो यहाँ पे विषुवत रेखा पर यहाँ पे दिन और रात बराबर होते हैं। अब विषुवत रेखा कौन सी है पता आपको होना चाहिए। तो विषुवत रेखा जो है मध्य रेखा कह लीजिए, विषुवत रेखा कह लीजिए, इक्वेटर लाइन कह लीजिए, भूमध्य रेखा कह लीजिए, जो मर्जी कह लीजिए। और अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा तो इसको जीरो डिग्री अक्षांश रेखा मानकर चलिए। नेक्स्ट, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह आपके कौन सा है? तो बताने की ज़रूरत तो है नहीं वैसे, लेकिन तब भी आपको बता ही देते हैं। ऑप्शन जो फर्स्ट है जुपिटर, जिसको आप बृहस्पति कहते हैं, सबसे बड़ा सौरमंडल में ग्रह देखने को मिलता है। अंतिम प्रश्न, आई जान में जान, मुसलमानों के जो है पृथक राज्य जो पाकिस्तान का जो विचार है किसके मस्तिष्क में पहली बार आया था कि एक अलग जो है मुसलमानों के लिए एक अलग राष्ट्र होना चाहिए, ये विचार किसके माइंड में, किसके मस्तिष्क में ये रहा था, किसके माइंड में पहली बार ये विचार आया कि मुसलमानों के लिए एक पृथक राष्ट्र होना चाहिए, ठीक है, पाकिस्तान जो होना चाहिए। तो विचार किसके मन में आया? तो इकबाल के मन में आया था। हालांकि जो पाकिस्तान जो शब्द है इसका अलग आपके देखने को मिले, तो पृथक जो राज्य पाकिस्तान हो, यह विचार किसके मस्तिष्क में आया था? इकबाल के। तो ऑप्शन जो फर्स्ट यहाँ पे ये आपके सही रहेगा। पहली बार पाकिस्तान अलग राष्ट्र बनाने की जो मांग है किस एक वॉइसरॉय के समय आपकी उठी थी, ये भी प्रश्न आपके लिए रहेगा। और बाकी हंड्रेड क्वेश्चन थे, हंड्रेड क्वेश्चन आपके कंप्लीट हो गए। और बताइएगा कितना आपका स्कोर रहा और कितना आपके लिए हेल्पफुल रही है वीडियो। बाकी अगले संडे के लिए इंग्लिश सेक्शन इंक्लूड करूंगा, अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे। और जैसे ही फोर्टी के हो गए तो वैसे ही आपके लिए जो है चार दिन का लाइव सेशन लेकर आऊँगा, अगर होते हैं तभी आपके लेकर आऊँगा, अगर जल्दी हो जाते हैं तो जितने दिन बचे होंगे उनके लास्ट के बाकी दिन में लाइव सेशन फिर डेली आपके यूट्यूब पर चलेंगे। ठीक है जी, थैंक यू सो मच. बाकी अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आप सभी का मेरे साथ बने रहने के लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।